Hello students, how are you? कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट्स? आपका वेट ख़त्म होता है और जो हमारा चैप्टर चल रहा था On Reading In Relation To Literature, पता है आपको चैप्टर चल रहा था, इसका सेकंड पार्ट हम पढ़ेंगे यहाँ से। पहले हमने जान लिया था कि जो राइटर जो है हमें बताना चाहता है, अ, ग्रेट साइंस जो बुक बताई गई है, कॉमन पर्सन और क्रिटिक पर्सन के जो रीडिंग करने वाले व्यक्तियों में डिफरेंस बताया और हमें बताया कि हर बुक में जो है साइंटिफिक वर्क होता है वो लेकिन कैसे होता है, नॉलेज ऑफ ह्यूमन नेचर, इस पर डिपेंड होता है स्टूडेंट्स, ऐसा हमें इसमें बताया गया था। तो हम आगे देखते हैं आज के आज जो है इसमें क्या बताया गया है। तो बड़े ध्यान से आपने पहला ढंग से पढ़ लिया होगा पार्ट, अब आज के पार्ट को आप ध्यान से समझिएगा उसमें क्या दिया गया है। ठीक है बच्चों, ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सो स्टार्ट करें। ओके, देखिए क्या बता रहे हैं इसके अंदर। The first thing which a scholar should bear in mind is that a book ought not to be read for mere amusement. देखो कितनी अच्छी बात है ये। पहले इसमें बताया गया था कि, अ, कई लोग जो स्टोरीज वगैरह को अम्यूजमेंट के तौर पर पढ़ते हैं तो उनको बहुत अच्छा लगता है कि हाँ ये किताब बहुत अच्छी है, और जो समझ में नहीं आई, जैसे चैप्टर आपके लिए हार्ड लग रहा होगा तो ये आपको समझ में नहीं आया तो आपको लगेगा कि तो हार्ड रीडिंग है यार, है ना। तो ऐसा कुछ नहीं है। क्या बता रहे हैं इसमें, देखो आपको इसी चैप्टर को पढ़ने का तरीका इसी चैप्टर में दिया गया है। क्या बताया, the first thing which a scholar, जो स्कॉलर होता है, जो अपना पाठक होता है, उसको क्या करना चाहिए, शुड बियर इन माइंड, अपने दिमाग में सबसे पहले इस बात को, अ, बिठा लेना चाहिए कि that a book ought not to be, कि किताब जो है read for more mere amusement, के पढ़ने योग्य मनोरंजन के लिए पढ़ने की चीज़ नहीं है। किताब को जब हम पढ़ रहे हैं तो सिर्फ और सिर्फ हम ये सोचें कि समय बिता रहे हैं या मनोरंजन के तौर पे पढ़ रहे हैं, तो मनोरंजन के तौर पे नहीं पढ़ा जाता है बच्चों। ये चीज़ में बताई गई है। कौन लोग पढ़ते हैं, half educated person read for amusement, जो आधी शिक्षा प्राप्त व्यक्ति होते हैं, कहते हैं ना अधजल गगरी छलकत जाए, सुना होगा, a little knowledge dangerous thing. तो ऐसे लोग क्या करते हैं, हाफ एजुकेटेड अपने आप को खान करते हैं। जिसको कम ज्ञान होता है ना वो ज़्यादा अपने आप बढ़ा चढ़ा के ज़्यादा समझता है कि हाँ मुझे बहुत ज्ञान है। तो ऐसी बात यहाँ पर भी इसमें है। तो आधी शिक्षित प्राप्त व्यक्ति क्या करता है, मनोरंजन के तौर पे पढ़ता है, and are not to be blamed for it, तो उसके लिए क्या है, उसका कोई दोष नहीं लगाया जा सकता। क्या आप उस पर दोष ला-, दोष दो किसी को, उसको कोई दोष नहीं दे सकते क्योंकि वो है आधा शिक्षित व्यक्ति ही। They are incapable for appreciating, क्योंकि वो अयोग्य है उसकी प्रशंसा करने में। The deeper qualities, उसके जो अंदर के जो छुपे हुए गुण हैं उन गुणों को बताने में क्या है, वो सक्षम नहीं है। That belong to a really great literature, तो वास्तव में महान साहित्य में छुपा हुआ जो ज्ञान है उसको वो नहीं बता सकता, तो उसका दोष भी उसे हम नहीं दे सकते। बट अ यंग मैन, किंतु एक युवा व्यक्ति, कौन सा, who has passed through a course of university, जिसने यूनिवर्सिटी यानी विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त की, ऐसे व्यक्ति को क्या चाहिए, Train should discipline himself, अपने आप में कैसा रखना चाहिए, स्वयं को या खुद को अनुशासित करे, अनुशासित रखे, डिसिप्लिन में रहे। At an early day never he read for mere amusement, वो क्या करे, सिर्फ किताबों को जो ऐसा ना समझे कि ये पढ़ने के उद्देश्य, केवल मनोरंजन के रूप में पढ़ने के उद्देश्य से है। And once the habit of discipline has been formed, बल्कि अपने आप के अंदर क्या जगाए, एक अनुशासन की भावना को वो जगाए। He will find it impossible to read for mere amusement. गलत पढ़ दिया, देखिए कहाँ गया line. He will find it impossible, वह अपने आप में असंभव महसूस करने लग जाएगा। कैसा, कि किताब मनोरंजन के तौर पर पढ़ने की नहीं है। To read for mere amusement, कि ऐसा संभव नहीं है कि मनोरंजन के लिए अध्ययन करना, किताब के अंदर उसको डिटेल बता देना, अध्ययन करके डिटेल बताना संभव नहीं है। He will then impatiently, फिर वो कैसा हो जाएगा, इम्पेशेंट। जैसे आप लोग अधैर्यशील हो जाते हैं कि गुरु जी कुछ समझ में तो आया ही नहीं, क्या है ये चैप्टर, तो आप ऐसा अपने आप में इम्पेशेंट क्यों होते हो? आप बार बार उसको रीड करो भैया, रीड करोगे ढंग समझ में आ जाएगा। थ्रो डाउन एनी बुक, आप किताब को फेंक देते हो, हटा देते हो, कहीं बोले मेरे समझ में नहीं आ रही, क्या करूँ मैं इस किताब का जो है। ऐसा होता है ना कई बार, हटा देते हो उसको, अपने सामने से हटा देते हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। For which he can not obtain intellectual food, जिसको आपको बौद्धिक भोजन नहीं दिया, मतलब आपको अच्छे से समझ में नहीं आया तो खुराक नहीं मिली आपको, तो खुराक नहीं मिली तो आपको लगेगा ये तो हार्ड है। जैसे मिर्च कड़वी होती है लेकिन कई लोग अच्छी लगती है खा के उसका आनंद लेते हैं, तो वैसे ये चैप्टर है बच्चों, ऐसी मिर्च खाइए आपको आनंद मिलेगा। Any book which does not make an appeal to the higher emotions, ऐसी कोई किताब, कोई श्रेष्ठ पुस्तक, कोई ऐसी पुस्तक जो उसकी उच्च जो इमोशंस भावनाएं होती है, एंड his intellect, और उसके अंदर के जो इंटेलेक्ट बौद्धिकता विवेक होता है, ऐसी पुस्तकें जो है कैसी बताई गई है, उस पर असर नहीं डालेगी। But on the other hand, दूसरी तरफ, the habit of reading for amusement, पढ़ना मनोरंजन के तौर पर पढ़ना, become with thousand of people, ऐसे हजारों लोग, exactly the same kind of habit in wine drinking. जैसे कोई होता है ना वाइन ड्रिंकिंग करना, ओपियम स्मोकिंग या फिर किसी चीज़ का धूम्रपान करना, नशे की आदत डाल देना, जैसे कि it's a like a narcotic, ये उसके लिए एक नशे के समान हो जाता है, ठीक है ना। Something that helps to pass the time, वो है उसके लिए समय गुजारने वाली बात कि आज का समय निकले और कल का कल देखेंगे। Something that keeps up and perpetual condition of dreaming, जैसे अपना समय जो है कैसे निकाला जा रहा है, सपनों में, नशे की लत में जो है अपना समय निकाल रहा है। Something that eventually result of destroying all capacity of thought, वह क्या कर रहा है, अपनी पूरी समझ, अपनी सोच को पूरी तरह से नष्ट कर रहा है। Giving exercise only the surface part of the mind, केवल क्या दे रहा है वो, उसको देना अभ्यास क्या होएगा, सरफेस ऑफ माइंड, मनोरंजन के तौर पे पढ़ने की लत जो होती है ना बच्चों, उसमें क्या बताया कि दिमाग के सतही भाग का सिर्फ ऊपर ऊपर जो है ना सरफेस ऑफ माइंड, उसी का अभ्यास करती है। Leaving the deeper spring of feeling, बल्कि अंदर की गहराइयों को छोड़ते हुए। The higher faculties of perception employed, जो वास्तव में क्या करती है, उसके अंदर की शक्ति को बढ़ा दे, जो वास्तव में उसको बिना बढ़ाए जो है उस व्यक्ति का मनोरंजन के तौर पे पढ़ना जो है वो अध्ययन को छोड़ देती है। यानी कि वो डीपर अगर नहीं पढ़ पा रहा है तो वो नहीं समझ पा रहा है कि उसके अंदर गहराइयाँ क्या हैं। समझ गए? The test of great book, एक महान पुस्तक का टेस्ट एक होता है ना, परीक्षा इसको कहें, is whether we want to read, ये जब ही माना जाता है जब हम उसको पढ़ लें। It only once or more then once, जिसे एक या उससे अधिक बार जब हम उसको पढ़े। यानी कोई भी पुस्तक है उसकी परीक्षा क्या होती है, पुस्तक की परीक्षा यही होती है कि जब हम उसको एक या उसको दो बार पढ़ें और उसे पसंद करें। जैसे चैप्टर है, अब आपको समझ में आप दोष दे रहे हो बुक को, लेकिन आप समझते हो किताब अच्छी नहीं है। अरे भैया आप अच्छे नहीं हो, ये समझ लीजिए, आपने पुस्तक को बार बार नहीं पढ़ा, क्या ना। Any really great book we want to read, ऐसी कोई महान पुस्तक जिसे हम पढ़ना चाहते हैं, the second time even more than we wanted to read it first time, जिसको हमने पहली बार पढ़ा हो। एंड एवरी एडिशनल टाइम, हर किसी अतिरिक्त समय में दैट वी रीड इट, जब हम इसे पढ़े, वी फाइंड न्यू मीनिंग, तो हमें नया अर्थ उसमें मिले। And new beauty in it, और हमें उसके अंदर एक ब्यूटी मतलब रुचि इसके अंदर जो है, सुंदरता हमें जो है उसके अंदर मिलेगी जब भी हम उसको बार बार पढ़ेंगे। तो है book that a person of education, एक पुस्तक जो क्या है एक व्यक्ति की शिक्षा के लिए, एंड गुड टेस्ट, एक अच्छी रुचि के लिए, या स्वाद के कह सकते हैं, खुराक कह सकते हैं, does not care to care to read more than once is very probably not worth much. ऐसा नहीं हो सकता कि वह उसके योग्य हो कि वास्तव में उसने उस पुस्तक को पढ़ा हो, वर्थ मच हो मतलब उसे पढ़ने योग्य हो। We but we can not consider, बल्कि हम ये अनुमान मान सकते हैं, क्या मान सकते हैं, the judgement of a single individual infallible. क्या कर सकते हैं, जजमेंट हम लोग उसके लिए क्या कर रहे हैं, जो व्यक्ति इनफॉलिबल होता है, मतलब कभी ना गलत समझने वाला, तो हम इस बात को ऐसा माना जा सकता है कि अनुमान लगा सकते हैं कि व्यक्तिगत तौर पे जो एक, एक, एक सिंगल हम अनुमान लगाएं और सिंगल अनुमान लगा के ये कह सकते हैं कि इसमें कुछ भी कमियां नहीं है इस पुस्तक के अंदर, जो हम पढ़ रहे हैं, बार बार पढ़ रहे हैं उस पुस्तक को।
और क्या बताया, द ओपिनियन that makes. अब देखिए इसके लिए बताया कि उम, पुस्तक के लिए तो ये गलत ना हो, लेकिन गलत कौन बताता है, एक व्यक्ति उसका जजमेंट नहीं कर सकता कि एक व्यक्ति कहे कि ये पुस्तक तो जो है, अम, गलत है या गलत नहीं है, व्यक्तिगत तौर पे नहीं, बल्कि the opinion that makes a book great must be the opinion of many, बल्कि एक से नहीं बहुत सारे लोग उसके बारे में ये बता सकते हैं, मान्यता दे सकते हैं कि वास्तव में पुस्तक वर्थ रीडिंग है या नहीं है। For even the greatest critic, महान आलोचक, आर एप्ट, जो इसमें कैसे होते हैं, बिल्कुल लिप्त होते हैं, प्रवृत्त होते हैं, जान जाते हैं टू हैव सर्टेन डलनेस, बल्कि उसके अंदर छुपी हुई उदासीता जो हो सक होती है, उसे बुद्धिहीनता जो होती है, उसके बारे में भी बताया जा सकता है कि वास्तव में कौन व्यक्ति इसको महान, किताब को महान बना रहा है, उस व्यक्ति को समझ में आ रही है इसलिए बना रहा है, नहीं समझ में आ रही है इसलिए क्या करना चाह रहा है, तो वो एक सिंगल व्यक्ति उसके बारे में कुछ नहीं कर सकता, बल्कि बहुत सारे व्यक्ति मिलकर के ही उसकी कमजोरियों को निश्चित जो है वास्तव में जो उनके अंदर कमियां जो होती हैं उनके बारे में बता सकता है। ये यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स देंगे। कार्लाइल नाम दिया है इसके अंदर, कुछ एग्जाम्पल है। For example, could not endure Browning, जो क्या नहीं कर सकता भाई, कार्लाइल नाम का एक व्यक्ति है जो ब्राउनिंग के जो किताबें जो होती है उनको एंड्योर नहीं, बर्दाश्त नहीं कर सकता, उनको सहन नहीं कर सकता। Byron could not endure some of the great of English poet, और बायरन नाम का जो लेखक कवि है वो किसी अंग्रेज कवि को सहन नहीं कर सकता। A man must be many sided to utter, बल्कि एक व्यक्ति जो होता है, एक व्यक्ति जो है वो क्या नहीं करता, क्या करता है, मतलब है, बहुत सारे जो लेखक है उनके बारे में बताकर क्या बोलता है, a man must be many sided to utter a trustworthy estimate of many books. क्या एक व्यक्ति जो ये नहीं कह सकता किसी किताब, बहुत सारी किताबों के लिए अनुमान लगा सकते हैं कि बहुत सारी किताबें जो हैं विश्वास करने योग्य हैं या नहीं हैं, इसके बारे में पसंद या नापसंद के बारे में वो व्यक्ति जो मतलब कहते हैं ना, कोई चाहे प्रतिभाशाली हो, बहुमुखी विकास है, उनका विकास करने वाली पुस्तकें जो है वो ऐसी होनी चाहिए, या कौन सी पुस्तक है या कौन सी पुस्तक नहीं है, उसका अंदाज़ा जो है एक व्यक्ति नहीं कर सकता। Even if we can not at once the perceive anything good, बल्कि हम ये भी नहीं बता कि कुछ अच्छा इन किताब में कुछ अच्छा है कि नहीं है, विच हैज़ बीन एडमायर्ड, किसकी प्रशंसा की जानी है, प्रेज किसकी जो है बड़ाइयाँ की जानी हैं, फोर हंड्रेड ऑफ ईयर, सैकड़ों सालों से जो चल रही है। आप देखिए एक बात इसमें और बताइए, कि जो पुस्तक कई सालों से जो है बहुत महान पुस्तक है, उन पुस्तक के लिए हम ये नहीं कह सकते कि वास्तव में ये किताब जो है अच्छी नहीं है, हम उसके प्रशंसा नहीं करें। तो ये ऐसी बातें चलती है, लेकिन आप ऐसा नहीं कह सकते कि उसमें आप डाउट करो कि ये किताब अच्छी है नहीं। उसको क्या करोगे आप, कम मालूम चलेगा। You may be sure that by trying, जब आप खुद कोशिश करोगे तो कोशिश करोगे तभी आपको इस बात का पता चलेगा कि वास्तव में उस किताब में छुपी हुई जो एडमायरेशन, जो प्रेज वाली बातें हैं वो कब कैसी है, कब मालूम चलेगा कितनी है। बाय स्टडिंग इट केयरफुली, तो आप उसे बड़े ध्यान से सुनिए, ध्यान से पढ़िए, अध्ययन कीजिए। We shall at least to be able to feel the reason of the admiration and praise. तो वास्तव में जब सैकड़ों सालों से चल रही किताबें जो हैं, जिन लेखकों ने लिखी है, जिन्होंने मेहनत की है, तब आप उस योग्य बनेंगे कि आपको उसके कारणों का पता चल जाएगा कि उसमें प्रशंसनीय करने वाली बातें हैं या प्रशंसा करने वाली बातें हैं या नहीं हैं। समझ गए होंगे आप लोग। मतलब आप एक बार पढ़ करके कुछ नहीं बता सकते हो कि वाह ये किताब कैसी है कैसी नहीं है। The best of the libraries for a poor man would be a library. सबसे अच्छी किताब मतलब जो लाइब्रेरी के पुस्तकालय होता है वही गरीब की गरीब आदमी के लिए क्या लाइब्रेरी होगी। भाई लाइब्रेरी है बस और कुछ नहीं है, श्रेष्ठ लाइब्रेरी होगी भैया, ठीक है। लेकिन क्या बताया है, entirely compose would be a library entirely compose such great work only. वो क्या होएगा यहाँ पर कि निर्धन व्यक्ति जो है उसके लिए कोई भी महान पुस्तकालय वैसा ही होगा, कैसा होगा, जिस प्रकार की वहाँ की किताबें होगी, ठीक है। और books which have pass for test of time, उसको तो ऐसा लगेगा कि जो किताबें हैं वो क्या है, सिर्फ जो एग्ज़ाम देते हैं, टेस्ट देते हैं, और टेस्ट के लिए जो कहते हैं ना टेस्ट ऑफ टाइम, टेस्ट के समय की है या परीक्षा के समय में ही खरी उतरी होगी, ऐसा वो व्यक्ति यहाँ पर सोचेगा उन बुक्स के बारे में। This then would be the most important guide for us. अब क्या होगा उस समय हमें एक चीज़ का पता चल जाएगा, क्या, कि हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण मार्गदर्शक जो है वो कौन है। इन विच ऑफ रीडिंग, वो किस में है, अध्ययन के अंदर। यानी जो पुस्तकों का हम अध्ययन करते हैं, अध्ययन करने के हमारे सामने आने वाले सबसे महत्वपूर्ण मार्गदर्शन कौन है, तो we should read only the books, तो हमें किताबें ही पढ़नी चाहिए। We want to read more than once, एक से ज़्यादा बार उस किताब को पढ़ना चाहिए कि हमें गाइडेंस का पता चलेगा। Not should be buy any other, ना कि दूसरों के लिए खरीद ले। भाई अन्य पुस्तकों खरीद, जो अन्य किताबें हैं उनको खरीदना नहीं चाहिए, और जो किताबें पढ़ रहे हैं उनको जो है खरीद तो लिए लेकिन ढंग से नहीं पढ़ पा रहे। तो क्या बताया, we want to read more than once nor should we buy any other, बल्कि किताब को ढंग से पढ़े ना कि दूसरी किताबें खरीद ले। Unless we have some special reason for the investing money, तो हमारे लिए विशेष कारण क्या होगा, हम पैसों का इन्वेस्ट कर रहे हैं, केवल पैसे ही लगा रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। The second fact demanding attention to the general characters of the value that lies hidden within all. अब दूसरा पहलू क्या बता रहा है, एक ध्यान देने योग्य वाली बात बता रहा है कि दूसरे पहलू के अंदर उसमें क्या कह रहा है, तथ्य की बात कर रहा है, वो है उसकी किसकी, general character of the value, यानी उपयोगिता की। कौन सी, जो उसमें सामान्य जो लक्षण बताए गए हैं, जनरल करेक्टर बताए गए हैं उनकी, जो भी कैसे हुए हैं उसके अंदर छुपे हुए पड़े हैं। किसमें, विद ऑल। देखिए बच्चों लास्ट पैराग्राफ अब आएगा अपने यहाँ पर, with all such great book, ऐसे महान पुस्तकों में जो है छुपे हुए पड़े हैं। क्या छुपे हुए पड़े हैं बच्चों, बता सकते हैं आप? क्या बताइए इसके अंदर, क्या बात बताई गई है इसके अंदर? जो हाइड पड़े हैं वो क्या चीज़ छुपे हुए की बात कर रहे हैं बच्चों? इसके अंदर बताए हैं जो उसके अंदर जनरल करेक्टर्स हैं, यानी कि सामान्य लक्षण जो हैं उनके बारे में बताया, जो महान किताबों में छुपे हुए पड़े हैं उसकी उपयोगिता के बारे में बताया गया है। They never become old, वो कभी भी पुरानी नहीं होती है। जो किताबें होती है ना वो कभी भी पुरानी नहीं होती है। क्या होती है बल्कि, their youth is immortal, बल्कि वो हमेशा के लिए युवा और अमर रहती है। A great book is not apt to be comprehended by a young person. एक किताब जो होती है ना, एक युवा व्यक्ति के द्वारा कभी भी उसके बारे में पूरी समझ नहीं बताई जा सकती इन the first reading, पहली बार पढ़ने में, एक्सेप्ट the superficial वे, बल्कि उसके बजाय कि वह एक सतह पर पढ़े, सुपरशियल वे तरीके से पढ़ लिया हो तो वो पूरी समझ से नहीं बता सकता कि उस पुस्तक में क्या दिया गया है। ओनली the surface, जिसने ऊपर ऊपर पढ़ा। The narrative is absorbed and enjoyed, जो कथक कथना कह सक कथन कह सकते हैं या जो कहना कह सकते हैं, स्टार्टिंग की बात जो है वो कैसे है, उसने एब्जॉर्ब किया, समझा और आनंद उठाया, मतलब उस किताब को समझ लिया और आनंद ले पाते हैं ऐसी कहानियों में। Nor young man can possibly see the first reading, नहीं एक युवा व्यक्ति संभवतः पहली बार अध्ययन करने में the qualities of a great book, एक महान पुस्तक के गुणों को नहीं परख सकता, उनके बारे में नहीं बता सकता। सिर्फ ये कर सकता है कि हाँ उसने समझा है, पढ़ लिया भैया। Remember that is that it has taken humanity in many case of hundred of year to find out all that there is in such book. बल्कि क्या पाया गया है, कोई भी युवा व्यक्ति नहीं बता सकता, लेकिन कहते हैं कि याद रखिए, क्या रिमेंबर, याद रखिए किस बात को, कि कई बार जो है किसी, अम, जो, अ, महान पुस्तक होती है, बड़ी ग्रेट बुक होती है, उसमें जो हाइड होते हैं, जो, अम, क्वालिटीज होती है, श्रेष्ठ बातें होती है, उसके अंदर क्या है, मनुष्य को उसके अंदर छुपे हुए मनुष्य, जो छुपे हुए जो वैल्यूज़ होती है, जो सैकड़ों सालों से मनुष्य अगर पढ़ ले तो भी क्या है, उन किताबों के अंदर उनका फाइंड आउट नहीं कर सकता कि वास्तव में उस किताब में छुपा हुआ राज या उसकी छुपी हुई वैल्यू क्या है, हाइड वैल्यू क्या है। But according to a man experience of life, बल्कि ये मनुष्य के खुद के निजी जो अनुभव है उनके आधार पर इन बातों को बताया गया है कि मनुष्य ने क्या किया, इनके बारे में पता किया, लेकिन वो भी उसके छुपे हुए गुणों को नहीं बता पाया। The text will unfold, ये सब सिमटे हुए अनफोल्ड हो गए, मतलब फोल्ड नहीं है, खुले पड़े हैं। आप पता कीजिए, पढ़िए ढंग से, ऐसा नहीं है कि छुपे हुए पड़े, खुले पड़े हैं, लेकिन समझना है। न्यू मीनिंग टू हिम, लेकिन उसके लिए कैसे वो नया अर्थ ही निकालेगा, वास्तव में वही अर्थ निकालेगा जिस व्यक्ति ने उस किताब को लिखा होगा। The book that delighted us at eighteen, एक पुस्तक जिसने हमें अट्ठारह साल की उम्र में हम पढ़े तो हमें आनंद देगी। If it be a good book, तो वो कैसी हो सकती है, एक अच्छी पुस्तक है। Will delight as such more than more at twenty five, फिर क्या होगा जब हम पच्चीस की उम्र में उस पुस्तक को पढ़ेंगे तो और भी अधिक आनंद देगी हमें। It will prove like a new book, तब वो हमें क्या लगेगी ना, it will prove new book us at thirty years of old, तीस साल की उम्र में हमें वो नई किताब लगेगी। एट फोर्टी और चालीस साल की उम्र की बात कर रहे हैं यहाँ पर, अब लेखक बता रहा है चालीस साल की उम्र में क्या होगा, at forty we shall read, हम इसको जब दोबारा पढ़ेंगे, वंडरिंग, ये अध्ययन मतलब विचार करेंगे, असमंजस में हो जाएंगे, बल्कि सोचेंगे why we never saw how beautiful it was before, मैंने तो पहले कभी देखा ही नहीं, इतनी सुंदर किताब, इतनी अच्छी पुस्तक है। देखिए आप लोग जैसे मान लो nursery L K G U K G पढ़े आपने, काउंटिंग टेबल सब कुछ पढ़ा, तब आपको चांटे पड़ते थे स्कूलों के अंदर, नहीं आता था। अब जब आप सोचते हो तो देखते हो अरे यार ये सब कुछ तो मुझे आता है, अभी भी आता है, तो आपको कितना अच्छा लगता है ना, बोले पहले नहीं आता था। तो वही चीज़ें बच्चों एक्सपीरियंस की बातें इसमें बताई जा रही हैं। एट फिफ्टी और sixty years age of the same fact will repeat themselves. अब पचास साठ साल की उम्र में क्या हो जाएगा, वही जो कहते हैं ना ताज्जुब करेंगे कि ये बात तो मुझे कहते हैं ना क्या बात है उसमें, fact same fact will repeat themselves, अपने आप में वही पहलू वो है फिर से अपने आप को दोहराएंगे। समझ गए ना, मतलब जो पहलू जो पहले थे ना वैसे ही पहलू अपने आप में दोहराएंगे। A great book grows exactly the proportion, कि एक महान पुस्तक, महान पुस्तक जो होती है वो क्या करती है, proportion the growth of the reader's mind, जो पाठक होता है उसके दिमाग को हमेशा क्या करती रहती है, समान मतलब एक अनुपात के अंदर उसको ग्रोथ करती रहती है, मतलब उसको बढ़ाती रहती है। बढ़ाने का मतलब नए नए अर्थ जो है उसको उसके सामने आते रहते हैं। सपोज that मैंने पढ़ाया भी आपको, मैं दोबारा ऐसे पढ़ाऊँगा तो और नई बातें बताऊँगा, जैसे और फिर दोबारा पढ़ाऊँगा तो और कुछ अलग बताऊँगा, मतलब रिलेटेड इससे होगा लेकिन कुछ नया मिलेगा आपको कि सर नहीं है, तो आपको समझ में कौन सा आता है बच्चों, वो उस पर डिपेंड होता है। तो समझ गए होंगे आप। आप जब इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो आपको ऐसा ही मान के चलना है कि we shall re read, कि हम इसको बार बार पढ़ेंगे तब ये चैप्टर समझ में आएगा। लेफ्ट का आइडियो हाँ। तो स्टूडेंट्स चैप्टर कंप्लीट होता है। चैप्टर बहुत अच्छा है, देखिए क्वेश्चंस भी इसमें अच्छे हैं सारे के सारे। ये देखिए तीस से बीस से तीस शब्दों वाले और इधर साठ से अस्सी शब्दों वाले। बहुत ही प्यारा चैप्टर है, आप इसे बार बार पढ़िए, क्वेश्चन आंसर तैयार कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ओके, तब तक गुड डे, गुड बाय।